राजिसाभा में समिधान पर चर्चा के दूसरे दिन आरक्षण के मुद्दे पर बस्पा सुप्रीम मायावती का बड़ा ब्यान आया है मायावती ने मांग किये कि अगरों को भी आरक्षण दिया जाना चाहिए अगडी जातियों के लिए आरक्षन के मुद्दे पर B.S.P. के दक्ष मायवती ने प्रधान मंतरी को घेरा है मायवती ने आज राजसभा में बोलते वे कहा कि अगडी जाती के लिए पारते कादार पर आरक्षन देने की घोषना प्रधान मंतरी ने चौण ही की प्रधान मंतरी 27 नॉवंबर के अपने भासर में ये गोषना करते तो ये अम्बेटकर के लिए सच्ची सिर्धान जली होती इसके साथ ये मायवती ने कहा कि भगवान बुद्ध ने मानवता और सांती का संदेश दिया एक ऐसा संदेश जिसकी हमें आज सबसे चादा चरूरत है इसके साथ ये उने कहा कि प्रधान मंतरी जब विदेश दौरों पर होते हैं तो बहुत धित्व की बातें करते हैं लेकिन देश में प्रधान मंतरी के साथियों के काम बगवान बुद्ध की सिक्षाओं के विप्रीत हैं संसद में सीत सत्र के पहले दो दिनों को बाबा साहिब भीमराव अम्बेटकर को समर्पित किया गया था राजसावाँ में आरख्षाओं पर बहस के दोरा आज भावजन समाज पार्टी की अद्र्द मायावतीन के इन सरकार पर जम कर हमला बोला मायावतीने खुद को फसाए जाने को लेकर भी मوجودा बीजेपी सरकार के साथ ही और्थ की कौंग्रेस सरकार को भी घहरा मायावती ने कहा कि CBI का दुरुपयोग करके बीजेपी और पॉंग्रेस दोनों ने मुझे फसाया इस बार भी बीजेपी वही हत्गंडा अपना रही है लेकिन उसे मुझ की खानी पड़ेगी ऐसा मेरा सरकार को चेलेंज है इन सरकार के साथ ही बीजेपी पर भी बस्पा सुपरी मुहमायावती ने जम कर हमला बोला उन्होंने कहा कि जब उनकी सरकार थी तो बीजेपी के ओर से उन पर भारी दवाब था कि सरकार को हिंदुवादी तरीके से चलाया जाए लेकिन उन्होंने यह बात नहीं मानी, बदले में उनको जम कर धम क्या मिली, लेकिन उन्होंने सम्मिधान का सम्मान किया 267 के तहट बहस करवाई जा रही, बहस के दौरान समाजवादी पार्टी के राजे सबा सांसद और पार्टी के वरिष नेता रामगोपाल यादव ने साफ कर दिया कि मोधी सरकार को इस मुद्दे पर सपा का समर्थन हासिल है और आहां सुष्टा के मुद्दे पर जितनी बहस कराई जाएगी उतना ही ये मामला फूल पकड़ेगा रामगोपाल यादव ने भारत सरकार की नीतियों का परोग स्तमर्थन करते हुए कहा कि जितनी सहिंसुता भारत में है उतनी संसार के किसी और देश में नहीं है गलत करार दिया इसके बाद बीजेपी सांसत मुद्द सलीम की मापी की मांग करने लगे लगातार हंगामा होता रहा और इस बीच लोगसभा की कारवाई को कई बार अस्थगित भी करना पड़ा सोमबार का दिन लोगसभा में असहिशनुता के मुद्दे पर चर्चा के लिए रखा गया था चर्चा के दोरान सीपीम सांसत मुद्द सलीम ने कि इंद्रित ग्रह मंतरी राजनास सिंग पर एक विवादित बयान देने का आरोप लगाया मुद्द सलीम ने एक पत्रिका का हवाला देते वे कहा कि मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद ग्रह मंतरी ने कहा था कि देश को 800 साल बाद एक हिंदू शाषक मिला है इस बयान को लेकर लोगसभा में जबरदस्थ हंगामा हो गया खुद ग्रह मंतरी राजनास सिंग ने कहा कि उन्होंने ऐसा कोई बयान नहीं दिया और मुहम्मद सलीम सबूत दे कि उन्होंने ये बात कब और कहा कही अनिथा सदन से मा भी मांगे भावुक होते वे राजनास सिंग ने कहा कि वो इस आरोप से आहत है राजना सिंग ने या भी कहा कि मैं काफी सोच समझ कर बोलता हूं क्योंकि अगर ग्रह मंतरी बद पर बैठा व्यक्ति इस तरह का बयाद देता है तो उसे बद पर बने रहने का हक रही है विवाद बढ़ने पर लोगसबा अध्यक्ष इस आरोग को रिकॉर्ट से हटाने को तयार हो गई लेकिन बीजेपी मुहमद सलीम की माफी की मांग पर अड़ी रही जबकि मुहमद सलीम ने कहा कि मेरी मैशा किसी को आहत करने की नहीं थी मैंने एक मैगजीन के खबर के संदर्व में या बात कही थी और सरकार को मैगजीन में छपे इस बयान की इजाज करवानी चाहिए पीजेपी को मुहमद सलीम की माफी से कम कुछ मंजूर नहीं था जबकि मुहमद सलीम माफी मांगने को तयार नहीं थे ऐसे में बैकडोर से बातचीप का चैनल खोला गया और आखिरकार यह तैय किया गया कि इस बयान को रिकॉर्ड से हटा दिया जाए और सत्र चलाने के मज़बूरी के चलते बीजेपी को यह सुईकार करना पड़ा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और अमारिका के राष्टपती बराकोबामा आज पेरीस में मुलाकात करेंगे दरसल दोनों देशों के दुई पक्षिय संबंदों की प्रगती पर यह दोनों नेता समीक्षा करेंगे इसके लावा दोनों नेता आतंकवाद, वेश्विक और स्थानिय मुद्दों की भी चर्चा करेंगे आपको बता दे कि दोनों नेता जलवायू परिवर्तन के कारेकरम पे हिस्सा लेने पेरीस पहुचे है उबामा और मोदी मुखे रूप से जलवायू परिवर्तन पर ध्यान के इंद्रित करेंगे लेकिन साथ ही वे दुईपक्षिय संबंधों के दिशा में हुई प्रगती की भी समीक्षा करेंगे और आतंकवाद समेत वैश्वेक एवं छेत्रीय मामलों पर बातचीत करेंगे वाइट हाउस की ओर से कल जारी राष्टपती के कारेकरम की समय सारली के अनुसार दोनों देशों के नेता कुछ देर के लिए मीडिया से भी रूबरू होंगे और बयान देंगे उबामा अपने चीरी समकक्ष सीज जिन्पिंग के साथ भी सुभा दुईपक्षिय बैठक करेंगे इसे पहले वो सितंबर में संयुक्तराष्ट महासभा केतर नियू यॉर्क में मिले थे पैरिस में होने वाली मुलाकात उनकी छटी दुईपक्षिय बैठक होगी अब इन दो दिगज नेताओं की ये छटी रिकॉर्ड मुलाकात है उमीद है कि इससे दोनों देशों के संबंद और भेतर होंगे और दोनों देश के नेता आतंकवाद के खिलाब किसी नई रणनीती के साथ सामने आएंगे लोकसवा में CPM सांसद मोहमद सलीम के बयान पर हंगामा मच गया मोहमद सलीम ने कहा कि PM मोधी के सपत ग्रेन के बाद ग्रेमंतिर आजनाथ सिंग ने कहा था कि देश में 800 साल बाद कोई हिंदू सासक बना है जब चुनाओं के बाद मोधी जी सक्ता में आएं आशन में क्या कहा गया 800 साल बाद कोई हिंदू फिर से देश का सासक बना है दिल्ली विधान सामा में आप सरकार के लोगपाल बिल पेश करने को लेकर खुब हंगामा हुआ विजेपी विधायत विजेंद्र गुपता के असेमली से घसीट कर बाहर निकाल दिया गया आपको बता दें कि विजेंद्र असेमली में केजीवाल सरकार के जनलोगपाल को मजबूत बूत मा बताते हुए हंगामा कर रहे थे पिछले दिनों बीजेपी एमले ओपिश शर्मा को भी विधान सबा से बाहर निकाल दिया गया था शर्मा ने आपने ता अलका लामा पर कमेंट किया था दिल्ली असेमली के पूरे विंटर से बाहर किये गए बिजेपी MLA O.P. शर्मा ने विजेंदर गुपता को घसीट कर असेमली से निकाले जाने की धटना की निंदा की है उन्होंने कहा कि जब से आमाद्मी पार्टी लालू इफेक्ट में आई है विरोत की आवास दवाने का यही तरीका आपनाया जाने लगा है गोरतलब है कि दिल्ली असेमली में बिजेपी के तीन विधायक हैं अब असेमली में बिजेपी के एक मात्र MLA जगदीश प्रधान बचे हैं बिजेपी विधायक विजेंदर गुपता ने कहा कि आप विधायक हमें मा बहन की गाली देते हैं और इस पीकर इस पर कुछ नहीं करते। दिल्ली में आमाद्वी पार्टी की सरकार दोारा विधान सभा में जनलोग फाल बिल 2015 पेस के जाने से पहले योगेंद यादव के नेतत में सौराज अभिहान ने परतर संस्रू कर दिया है। आजाईए आप जहां आप भी इच्छा हो। दोारा केबिनेट में पास जनलोग फाल बिल को परसान भूशन ने जन्ता के साथ धोका बताया था और केजरी बाल को इस मुद्दे पर पहस की चिनोती भी दी थी। दिल्ली में एक बाफी के जवा सरकार के खिलाब बीजेपी कारेकरता सड़कों प्योतर आएं। बीजेपी कारेकरता उने इस सरकार के खिलाब परदर्शन के आप सरकार विरोधी नारे भी लगाए। आज परदर्शन के दोरान बीजेपी कारेकरता उने आप सरकार का पुतला खुका। बीजेपी का ये परदर्शन उनके विधायक ओपी शर्मा को विधानसवा से पूरे सत्र के लिए निलंबित के जाने को लेकर है। बीजेपी कारेकरताओं को कहना है कि विधान दिवस के मौके पर किसी विधायक को विधायक को विलंबित करना लोग कंत्र की हक्तिया के बराबर है। ज़केर के लिए संबल के साथ ही चन्दोसी गुन्णों आवरो मरावात से दमकल की गाडिया पहुँची। रात तीन वज़े से इस सबह तक आग बुजाने के लिए कड़ी मशकत के बाद आग को बजाया गया। आगपर कावुप आने के बाद मलवा साप करने के बात आई तो एक बार फिट से आगने दुकान को अपनी चपेट में ले लिया बड़ी मसक्तर के बाद आगपर कावुप आया गया राष्टे इंडियन मिलेटरी कॉलेज के 178 वे दिक्षान समारों में शामिल होने दहरादूर पहुचे रक्षा मंत्री मनहोर पारिकर ने बहतर परदशन करने वाले चात्रों को सम्वानित क्या है वही रक्षा मंत्री मनहोर पारिकर अपनी साथ छवी और बेबाग बयान बाजी के लिए जाने जाते हैं लेकिन हलके फुल के अंदाज में कही गई बात अब रक्षा मंत्री के कले की फास बन गई है रक्षा मंत्री ने बयान दिया था कि वे कुछी समय बात साथ साल के होने जा रहे हैं जिसके बाद वो रिटायर्मेंट लेने पर विचार करेंगे दूसरी तरफ दहरादूर पहुंचे रक्षा मंत्री मनहोर पारिकर ने रिटार्मेंट जैसी बात से साविंकार क्या है और कहा है कि एक उम्र होती है रिटार्मेंट की लेकिन उनका अभी ऐसा कोई विचार नहीं है और अनुभव का फायदा हमेशा ही मिलता है लेकिन जिसने मेरे ब्यान को तोड मरोड कर रखा है उसका काम ही है ऐसी ब्यानबाजी करना दहरादूर पहुंचे रक्षा मंत्री मनहोर पारिकर ने अपने रिटार्मेंट वाले ब्यान पर सफाई दी है साथ ही कहा है कि उनके ब्यान को तोड मरोड कर पेश किया गया है लेकिन देखना दिल्चस्थ होगा कि ब्यानबाजी के आगे क्या भविश्य होता है चौकि भाजपा में पहले ही उम्र का तकाजा कई बार दिया जा चुका है शिवसेना ने प्रधानवंत्री नरेंद्र मोदी से कहा है कि धार्मिक ग्रंथों के बजाए सम्विधान पर हात रखकर शपत दिलाना अनिवारे किया जाए जिससे देश को धर्म पर आधारित राजनीती के चंगुल से बाहर निकाला जा सके शिवसेना ने अपने मुख पत्र सामना के समपादकिये में कहा है कि समविधान सभी धर्मों के लिए पवित्र ग्रंथ होना चाहिए कानून के समक्ष सभी धर्म समान है और दिवंगत बाल ठाकरे ने भी यही कहा था संपादकिये में कहा गया है कि कानून के समक्ष सभी समान है लेकिन कानून के समक्ष समविधान सरवोच है पार्टी ने कहा कि लोगों को अदालत में धार्मिक पवित्र ग्रंथों के बजाए समविधान पर हाथ रख कर शपत लेनी चाहिए शिवसेना ने कहा कि मोधी ने कहा है कि डॉक्टर बाबा साहब अंबेट कर द्वारा दिये समविधान को बदलने के बारे में सोचना आत्म हच्या करने जैसा होगा प्रधान मंत्री ने यह भी कहा है कि समविधान एक पवित्र पुस्तक है सामना के समपादकिये में लिखा है कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को इस विचार को विस्तार देना चाहिए और देश को धर्म पर आधारित राजनीती के चंगुल से बाहर निकालना चाहिए फर्जी दस्तावेजों के बलबूते शिक्षग विभाग में नौकरी कर रहे है शिक्षकों पर अब गाज गिरने की तैयारी की जा रही है फर्जी दस्तावेजों के बदोलत नौकरी कर रहे कई शिक्षकों पर अब गाज गिरने जा रही है सितारगंज हरिद्वार के बाद अब देरादून और अन्य जन्पतों में भी विभाग ने शिक्षकों के दस्तावेज खंगालने शुरू कर दिये है सितारगंज में एक शिक्षक की फर्जी डिग्री होने का मामला सामने आये था जिसके बाद विभाग के होज भी उडगए थे कि आखिरकार 18 सालों तक फर्जी दस्तावेजों का खुलासा कैसे नहीं हुआ जब मामला खुला तो परदेश के अन्य जन्पतों में भी इसको देखते हुए फर्जी दस्तावेजों के जरिये नौकरी में शिक्षकों के होश उड़ गए मामले में आए दिर हो रहे हैं खुलासों को देखते हुए खुद शिक्षा मंतरी ने सक्त कारवाई करने की बात कर रहे हैं उनके अनुसार विवाग फर्जी शिक्षकों के खिलाव सक्ती से कारवाई करने की तैयारी कर रहा है इसको लेकर शिक्षा महानिदेशक को निर्देश दिये जा चुके हैं कि जल्दी ब्लॉक से रिपोर्ट मंगवा कर मंतराले को भेजें विबागे मंत्री के अनुसार फर्जी शिक्षकों पर निलंबन की कारवाई भी की जाएगी फर्जी दस्तावेजों के बदौल अद नौकरी कर रहे हैं शिक्षकों के मामले पर अब विबाग की भी जमकर फजियत हो रही है 18 साल तक काम करने वाले शिक्षकों पर अब विबाग कारवाई करने की बात कर रहा है आखिरकार इतने बड़े मामले को लेकर विबाग क्यों संजीदा नहीं हुआ ये अपने आप में देखने वाली बात है द्रासधानी में परस्तावित स्मार्ट सिची का पूरा खाका तैयार कर लिया गया है विधान सबा में पत्रकारों को विस्तरत जानकारी देने के लिए एक बड़ी फ्रेस कॉंफरेंस आयो जित हुई इस पश्ट कर दिया गया है कि अगले 15 दिनों में असल मसौदे तक पहुँचा जाएगा क्योंकि लोन के साथ साथ भारत सरकार के समझ पूरा मसौदा फेस करना है विधान सबा में सहरी विकास मंत्री, कमिश्टर गढ़वाल, उपादेक्ष MDDA, सची उसूचना और DM दहरादून पहुचे यहाई नोंने विस्तरत रूप से जानकारी देते हुए बताया कि स्मार्ट सिटी के लिए पहले रायपूर, जॉली ग्रांट, विकास नगर, सिमला बाईपास का सर्वे किया गया लेकिन जमीन के हिसाब से सबसे बहतर T-State विकलक मिला क्योंकि इस जमीन का इस्तेमाल सिर्फ राजी सरकारिया केंदर कर सकती है और प्रोजिक्ट जल्दी पूरा करना है, लियाजा दिग्रण में नहीं जाय जा सकता यू तो 2500 एकल धूम के आँ सकता है, लेकिन 1200 एकल का प्रस्ताव इसलिए रखा जा रहा है ताकि भविश में होने वाले विस्तार से भी लोगों को राहत मिलेगी और एक बहतर दून के साथ साथ स्मार्ट सिटी जो कि नॉलेज सिटी के रूप में विक्सित होगी को तयार कराया जाएगा साथ और चालिस के रेशियों से निवेश होगा और घुडकों से 2100 करोड रुपे लोन की दरकार MDDO को है ताकि स्मार्ट सिटी का मसला आगे बढ़ सके उपादेक्ष MDR मिनाक्षी सुंदरम के मुताबिक चाइना की टोंगजी उनस्टी कंसल्टन्सी के साथ साथ प्रजक्त में निवेश भी करेगी वहीं चाइ बागान के विस्थापित मजदूरों को बाकाइदा प्रोजक्त में शामिल किया जाएगा उन्हें मकान के साथ साथ जरूरी स्रम कार्यों में भी लगा कर उनकी रोजी रोटी की पूरी विवस्था की जाएगी हरीद्वार में पंचाइच चुनाव को लेकर सुरक्षय ब्योस्ता मजबूत करने में जुटी पुलिस आईजी संजे गुंजियाल ने हरीद्वार से तमाम समवेदंशील बूतों की रिपोर्ट की तलब हरिद्वार जिले मा आगामी पंचाय चुनाव को लेकर पुलीस ने कमर कसली है पंचाय चुनाव शांतिपूर तरीके से संपन्नों इसके लिए पुलीस पूरी मुस्तैवी के साथ कारे कर रही है उत्तर प्रदेश के संवेदंशील जनपदों से सटे हर्दवार जिले के गाउं को लेकर पुलीस ज्यादा सतर कह आईजी संजय गुंजियाल ने जिले से संवेदंशील बूतों पर संवेदंशील इस्तलों की रिपोर्ट तलब की है साथ ही ऐसे पुलिस कर्मियों की रिपोर्ट भी मांगी गई है जो पुलिस कर्मी तै कारे काल पूरा होने के बावजूद अपने कारे शेत्रों में डटे हुए हैं पुलिस आचार सहीता का शक्ती से पालिन कराने की पूरी कोशिश करेगी साथी शराब तसकरी और गुंडा प्रिवती के लोगों पर पुलिस की विशेश नजर बनी होगी आई जी संजय गुंजियाल ने हरिद्वार जिले के ऐसे लोगों की भी लिस्ट मांगी है जो आए दिन गरामिड इलाकों में बेवज़ माहल खराब करने का काम करते हैं दोरान फोर्स जैसे ही रवाना हुई वैसे ही छात्रों का उपद्रों फिर से सुरू हो गया उसके बाद दुकानदारों ने भी अपना हाथ साथ किया यही रही दोनों तरफ से जम कर बंबाजी हुई पूरा इलाका बंवों की आवास से थर रहा उठा पिलिस प्रसासन ने कई थानों की फोर्स मंगा कर हालात को काबू किया और उसके बाद हाउस्टलों में छापे मारी कर कई छात्रों को हिरासत मिलिया है तो वहीं कई दुकानदारों को हिरासत मिले कर पूस्ताज कर रही है फिलाल मामले को कंभीर्टा से लेते हुए एक बटालियन पियसी कंडगन थाने में तैनात कर दी गई है चात्रों दुकानदारों की जलब को देखते हुए कई थानों की फोर्स को मौके पर बुलाया गया और किसी तरह से मामले को सांथ कर आगया फिलाल प्रसासन ने कई हास्टलों में छापे मारी कर कई छात्रों को गरिफतार किया है तो वहीं कई दुकानदारों को भी हिरासत मिले कर पूस्ताज कर रही है वराट्सी के एक कलब में दिवाली समापन समारों में पहुच एपाप गायक दिलेर महदी उन्होंने अपने गायक से समाबान दी दिलेर मेंदी ने मीडिया से बात करते हुए आस हिसोर पर कहा कि उन्हें भारत में कोई तकलीफ नहीं और वो यहां बहुत खुस है बाकी कोई क्या कहता है मुझे नहीं पता क्योंकि मैं टीवी नहीं देखता हूँ मुझे नहीं पता इसके अलावा उन्होंने ये भी बताए कि मैं पाकिस्तान जा चुका हूँ मुझे वहाँ बहुत प्यार मिला इमरान खान के कैंसर हॉस्पिटल के लिए मैंने दस करोड की चैरिटी जुटाई पाकिस्तान में भारती कालाकारों के लोग पैन हैं उनके प मन की बाद में पधाम मंत्री द्वारा सोलर दीदी का नाम लिये जाने के बाद अब विवात खड़ा हो गया है जहां पधाम मंत्री ने सोलर दीदी का नाम नूर जहां लिया है वहीं समाचार प्लस की टीम ने अपनी परताल के बाद गुड़िया सोलर दीदी को धून निक वो पतेपुर की रहने वाली है, सोलर दीदी गुरिया एक विद्वा है, वो सरमिक भारती संस्ता के द्वारा ये काम करती है, पती बिने गुजराद में काम करते थे उनकी दोजाग्यारा में मौत हुई थी, तब से ही गुरिया घाटमपुर के हागाओं में रहकर सोलर लगी है, नूर जहां को सरमिक संस्ता हर मेने पंदरा सो उसे गृट के एवज में किराया भी देती है, सरमिक संस्ता का कहना है कि सोलर दीदी तो गुरिया ही है, नूर जहां का सोलर दीदी से कोई भी मतलब नहीं है, वहीं समचा प्लस की बात करने के दोरान सोलर दीदी करने का काम उन्होंने किया है